पार्ट 25 की शुरुआत वहीं से होती है जहां पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। गुआन कहता है, अंधे हो क्या तुम, यहीं पर तो बुक रखी है। ये कहकर वो ऊपर की ओर इशारा करता है, पर डेमन मैनुअल को यहाँ ना देखकर वो भी हैरान होता है।
Then
वो बटलर से ही कहता है कि कहीं तुमने गलती से इधर उधर तो नहीं कर दिया। बटलर कहता है, मैंने तो देखा ही नहीं है। वहीं दोही तो आसपास देखने लग जाती है, तभी उसे सोनोअल फाउंडेशन हिस्ट्री किताब मिलती है जिसे वो देखने लग जाती है।
से है
इसके अंदर तो पिछले 200 सालों से गोवन ने जो सब कुछ किया था वो सब लिखा हुआ था और हर एरा में गोवन की फोटो थी। वहीं वो गोवन की फोटोज देखने लग जाती है, जहाँ गोवन ने तो पिछले 200 सालों में हर 20-30 साल बाद अपना नाम बदलकर हिस्ट्री की किताब में लिख दिया था और उसके नाम पढ़कर तो दोही हंसने ही लग जाती है, क्योंकि वो सब वन से लेकर एट तक के नंबर्स थे और ये गोवन उसका नाइन्थ नेम है। इसीलिए दोही उसे कहती है कि तो फिर तुम्हारा अगला नाम अब सिपोन होगा, क्योंकि आठवें नाम के लिए उसका नाम था जोंग पालोन, नौवां नाम अभी चल रहा है जोंग गुवोन, उस हिसाब से तुम्हारा दसवां नाम होगा जोंग सिपोन। गुवोन कहता है, मैं ये नाम बिल्कुल भी नहीं रखने वाला। दोही पूछते क्यों, क्या बात है, अच्छा तो नाम है। लेकिन गुवोन उसे कोई रिप्लाई नहीं करता। बटलर भी कहता है कि सही बात तो है, आपके नाम के साथ एक ट्रेडिशन चला आया है, तो आपकी हिस्ट्री को मेंटेन रखने के लिए आपको इसे फॉलो करना चाहिए। जोसन गुवान वाज लाइक, मुझे तो ये नाम का सिलसिला शुरू करना ही नहीं चाहिए था। तभी दोही पूछते कि बुक का नाम क्या था, मैं भी ढूंढने में हेल्प करती हूँ। बटलर बताता है कि उस बुक का टाइटल है डीमन, ग्रीन कलर का है और एक आंख की शेप का चमकीला क्रिस्टल जैसा एक चीज साइड में लगा हुआ है। जोसन दोही को भी याद आ जाता है कि जब वो पिछली बार यहाँ पर आई थी तब गुवन ने उसे उस बुक को देखने से रोका था। दोही कहती है, मुझे लगा था कि वो कोई डायरी होगी, कि उस बुक में आखिर क्या लिखा है।
इसे
बटलर बताता है कि उस मैनुअल में डेमन के पावर्स, उन्हें यूज करने का तरीका और पावर्स की लिमिटेशंस के बारे में लिखा हुआ है। इतना कहते ही गुवान उसे चुप करा देता है, उसे कहता है कि वो किताब बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
है
दोही पूछते तुम्हारे पावर्स के लिमिटेशंस भी है, ये मुझे पता नहीं था। बटलर उसे बताने ही जा रहा था कि गोवान उसकी ओर गुस्से से घूरता है तो वो चुप हो जाता है, कहता है ये टॉप सीक्रेट है जो मैं आपको नहीं बता सकता।
है
बटलर के इस बात से तो गोवन खुश हो जाता है, कहता है तुमने तो आज कमाल कर दिया, इससे पहले तो कभी भी तुम अपना मुंह बंद नहीं करते थे, कीप it up, बस ऐसे ही अपना मुंह बंद रखा करना। पर इधर इनकी ये सारी बातें तो किलर उस ऑडियो ट्रांसमीटर से सब कुछ सुन लेता है और उसे भी समझ आ जाता है कि गोवन कोई ऑर्डिनरी इंसान नहीं है, इसलिए वो डेमन मैनुअल को पढ़ने बैठ जाता है, जिसमें वो गोवन की पावर्स के लिमिटेशंस के बारे में पढ़ता है। इसमें लिखा हुआ था कि डेमन्स कभी भी गॉड के काम के बीच नहीं आ सकता, वो ना ही इंसानों को मार सकता है, ना ही मरे हुए को जिंदा कर सकता है, ना ही वो कोई आने वाले नेचुरल डिजास्टर को रोक सकता है। पर अगर डेमन्स ने इन सारी रूल्स को ब्रेक किया तो डेमन को पनिशमेंट के तौर पर मिलियन सालों तक आग में जलने देने के लिए छोड़ दिया जाता है। ये सब पढ़ के किलर तो काफी खुश हो रहा था। दोही कहती हम तो आसानी से टेलीपोर्ट होकर बुक के पास पहुंच सकते हैं। गोवन बताता है कि किसी ऑब्जेक्ट को ढूंढने के लिए मेरी टेलीपोर्टेशन की पावर काम नहीं करती, मेरी पावर्स थोड़ी सी लिमिटेड है, बस मैं इंसानों के चेहरे से उन्हें ढूंढ सकता हूँ। बट तभी कहता है कि एक और तरीका है। ये बोलकर वो दोही का हाथ होल्ड करता है और पूरे बुक शेल्फ में चेक करने लगता है, लेकिन बुक तो यहाँ पर थी ही नहीं। इसीलिए गोवन बटलर से सीसीटीवी फुटेज चेक करने के लिए कहता है, हो सकता है किसी ने ये बुक चुरा ली होगी। तभी उसे जूसियोक की बातें याद आता है, कहता है कि मुझे उस पर डाउट है। दोही पूछते जूसियोक ने क्या किया। गोवन बताता है कि वो मेरे बारे में पता लगा रहा है कि मैं हूँ कौन और उसे मुझ पर डाउट भी है। इस पर दोही कहती है कि जूसियोक ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि वो ऐसे कभी छुप कर नहीं आएगा, वो भी तुम्हारे इतने बड़े पैलेस जैसे घर पे चोरी करने। अब दोही का उस पर इतना ट्रस्ट अपना गोवन तो थोड़ा जेलस होता है कहता है, आखिर तुम उस पर इतना ज़्यादा भरोसा कैसे कर सकती हो? बाकी किसी पर तो इतना ट्रस्ट नहीं करती, जिसका दोही तो कोई जवाब नहीं देती। तभी बटलर बताता है कि आज रात को होने वाले परफॉर्मेंस का फाइनल रिहर्सल अभी थोड़ी देर में शुरू होने वाली है, इसीलिए मैं जाता हूँ कहकर वो निकल जाता है। तो ही इस परफॉर्मेंस के बारे में पूछती है तो गोवन उसे सब कुछ बताते हुए ऑडिटोरियम की ओर ले आता है, जहाँ पर गायन अपनी फाइनल रिहर्सल की तैयारी कर रही थी। तभी वो गोवान और दोही को साथ में आता हुआ देख लेती है। तो बटलर पूछता है, क्या तुम ठीक हो? गायन कहती है हाँ वैसे भी तो उनकी शादी फेक है ना। इसके बाद ही वो अपना परफॉर्मेंस शुरू करती है, जहाँ उसके डांस को देखकर गुआन को अपने इंसानी ज़िंदगी के सपने के बारे में याद आता है, इसमें वो लड़की भी ऐसे ही तलवार के साथ डांस कर रही थी, इसलिए उसका ध्यान तो गायन के परफॉर्मेंस पर होता ही नहीं है। वो तो अपने सपने के बारे में ही सोचे जा रहा था। गायन का परफॉर्मेंस खत्म होता है, लेकिन तभी गोवान तो बिना कुछ कहे ही उठकर चला जाता है। तो बटलर ही गायन की तारीफ़ करते हुए गोवान के पीछे जाता है। दोही भी गोवान के इस बर्ताव को समझ नहीं पाती तो वो गायन के पास जाकर कहती कि काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस था, लेकिन गायन उससे कहती कि ये तुम्हारे लिए नहीं था। ये कहकर चली जाती है। इधर गोवन जो ऑडिटोरियम से बाहर निकल कर दीवार पे पेंटिंग्स देख रहा था, जिसमें उसके सपनों के जैसे ही तलवार लिए एक लड़की की डाली है ऐसे ही डांस करता हुआ, जो कि मेरी इंसानी ज़िंदगी की मेमोरीज थी। सीन कट होता है, गोवान दोही के साथ होता है, जहाँ दोही उसे कहती है कि मैंने सोचा नहीं था कि वो गायों इतनी अच्छी आर्टिस्ट होगी, लेकिन गोवान तो अब भी चुपचाप होता है। तो दोही उससे पूछती कि क्या कोई बात है, ऑडिटोरियम में भी मैंने नोटिस किया कि तुम्हारा ध्यान नहीं था, लेकिन गोवान कहता है ऐसी कोई बात नहीं है। देन उसे घर छोड़ने जाने की बात करता है। दोही पूछती क्या तुम्हें कोई काम है? तो गोवान बताता है कि आज रात को हमारे सुनोल फाउंडेशन का फाइनल परफॉर्मेंस है और यहाँ का डायरेक्टर होने के नाते मुझे उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में रहना पड़ेगा। तो दोही उसके ओर अपना हाथ बढ़ाती है, गोवान उसके हाथ को टच करता है, लेकिन फिर से उसकी पावर्स काम नहीं करती और उसी टाइम पर माफिया गैंग भी पहुँच जाता है, जिन्हें देखकर गोवान वाज लाइक अब इन्हें भी इसी टाइम पर आना था। वो तो दोही का हाथ पकड़कर उसके पीछे चला जाता है और उन्हें डराने के लिए थोड़ा कॉन्फिडेंस के साथ कहता है कि तुम्हारे होश अभी भी ठिकाने नहीं आए, तुम लोग आखिर कितनी बार मुझसे पिटना चाहते हो। पर वो लोग तो नीचे ही आ रहे थे, जिन्हें आता हुआ देखकर गोवान दोही से कहता है कि मेरे तीन तक काउंट करते ही हम दोनों यहाँ से भाग जाएँगे। देन उन सबको डराने के लिए कहता है कि इस बार तो मैं तुम सबको इतना मारूँगा ना तुम लोग एक दूसरे का शक्ल पहचान नहीं पाओगे। ये बोलते ही वो धीरे से वन टू थ्री काउंट करता है। वो दोही को लेकर भाग नहीं जा रहा था कि तभी वो सारे गुंडे गोवन के सामने घुटने टेक कर बैठ जाते हैं, जिन्हें ऐसा करता हुआ देखकर हमारे वाइल्ड डॉग गैंग को आप जैसे पावरफुल लीडर की ज़रूरत है, आपकी पावर से हम पूरे देश में नहीं पूरे दुनिया में राज कर सकते हैं। जो सुन गोवन कहता है वाह सही कहा तुमने, और दोही को लेकर जाने लगता है। तो ये सभी बॉस बॉस कहते हुए उसके पीछे ही पड़ जाते हैं। तो गोवन गुस्से में उनकी और रुमाल निकाल कर आता है, कहता है मेरे पीछे मत आओ वरना तुम्हें पता ही कि मैं क्या कर सकता हूँ, इसलिए मुझे फॉलो मत करना। ये कहकर वो जाने लगता है, पर ये लोग फिर से उसके पीछे ही आने लगते हैं, जिससे गोवन तो चिढ़ते हुए कहता है कि मैंने कहा ना कि मेरे पीछे मत आओ। ये बोलकर उसके फेस पर रुमाल मार के दोही को लेकर चला जाता है। इधर किलर ने उस डेमन मैनुअल को इन सब का मास्टरमाइंड ग्लव्स वाले बंदे को भेज देता है और गोवन के केबिन की रिकॉर्डिंग भी भेज देता है। तो ये मैनुअल को पढ़ने लग जाता है और गोवन और दोही के बीच की सारी बातें भी सुनता है। इसके बाद ये किलर को मैसेज करता है कि पहले इस गोवन नाम के रास्ते के कांटे को हटाओ। तो किलर लिखता है कि आपने सुना ना कि वो कोई आम इंसान नहीं है, वो एक मॉन्स्टर है। तो मास्टरमाइंड कहता है कि मैंने उस फाइट वाले वीडियो को बार बार देखा, जिससे ये समझ आता है जब तक दोही उसके पास नहीं आई थी तब तक वो एक आम इंसान था, यानी कि जब तक दोही उसके पास नहीं होती तब तक उसके पास भी पावर्स नहीं होती, पर उसके पावर्स के लिमिटेशंस भी है। वो तुम्हें नहीं मार सकता पर तुम उसे मार सकते हो। जो सुनिए किलर अपनी डेविलिश हंसी देता है। इसके बाद अपने लिए एक दूसरा चेहरा बनाने लग जाता है गोवन पे अटैक करने के लिए। इधर गोवन दोही के घर से सुनवाल फाउंडेशन के लिए निकलने जा रहा था। दोही पूछती है तुम कब वापस आओगे? देन खुद ही कहती कि वो मुझे तुम्हारी फिक्र हो रही थी कि तुम कहीं दोबारा घर से भाग तो नहीं जाओगे। तो गोवन काफी हैप्पीली कहता है कि ज्यादा देर नहीं होगी क्योंकि मुझे वापस आकर अपने आप को चार्ज भी तो करना है। ये कहकर दोनों एक दूसरे को बाय करते हैं। देन दोनों ही स्माइल करते हैं। गोवन तो काफी ज्यादा खुश होकर चला जाता है, लेकिन इधर वो किलर गोवन को मारने की तैयारी में होता है। कुछ ही देर में गोवन अपने ऑडिटोरियम में पहुंच जाता है जहाँ पर गायों का परफॉर्मेंस शुरू होता है। इधर दोही गोवन के वापस आने के बाद साथ में खाना खाने के लिए तैयारी करने लग जाती है। बहुत सारे डिशेस बनाकर रेडी करती है, लेकिन तभी उसके घर की डोरबेल बजती है। दोही को लगा कि गोवन आ गया, इसीलिए वो काफी ज्यादा हैप्पी होकर दरवाजा खोलती है। पर बाहर तो डिटेक्टिव और पुलिस वाले होते हैं जो दोही को अरेस्ट कर लेते हैं मैडम जू के मर्डर केस में, जिससे दोही तो हैरान रह जाती है। इधर नोसुक भी दोही के अरेस्ट होने की न्यूज देखता है और ये देखकर वो तो बड़ा खुश होता है। इधर जूसियक दोही से मिलने आता है जहाँ वो दोही को बताता है कि बिना एविडेंस के पुलिस तुम्हें 48 आवर्स से ज्यादा डिटेन करके नहीं रख सकती। दोही कहती है नोसुक को भी पता था कि कोई सबूत नहीं है, फिर भी उसने मुझे अरेस्ट कराया क्योंकि वो मेरे अरेस्ट होने की बात को न्यूज़पेपर की हेडलाइन में लाना चाहता था, क्योंकि मुझे क्रिमिनल चार्जेस की वजह से अरेस्ट किया गया है, इससे बाहर मेरी नेगेटिव पब्लिसिटी होगी और पब्लिक के criticism का रीजन देकर बोर्ड मेंबर्स मुझे चेयरमैन बनने नहीं देगी, और यही तो वो चाहता था। लेकिन दोही खुद ही कहती है कि डोंट वरी, सब कुछ सही हो जाएगा। इधर नोसुक के बेटे म्योंग को मैसेज आता है अभी मॉन्स्टर हंट की उसे ये मैसेज कौन भेज रहा है, पर ये देखकर उसके चेहरे पर एक अजीब सी हंसी होती है। इधर गोवन को बीच परफॉर्मेंस के दौरान मिशन कॉल करके दोही के अरेस्ट होने के बारे में बताती है। ये सुनते ही गोवन तो भागकर बाहर आने लगता है। वो सुनवाल फाउंडेशन के बाहर निकला ही था कि एक आदमी उससे टकराता है जो गोवन के सीने में चाकू मार देता है और वो आदमी था किलर। गोवन का दर्द में देखकर वो किलर कहता है कि कैसा लग रहा है। देन वो गोवन को लात मारकर नीचे गिरा देता है और चाकू के ऊपर पैर रखकर उसे और अंदर घुसा देता है। गोवन दर्द से दोही का नाम पुकारने लग जाता है। वहीं इधर दोही भी गोवन को याद कर रही होती है तो किलर वो चाकू निकाल लेता है, जिससे गोवन की कंडीशन बहुत ही ज्यादा बिगड़ जाती है, पर वो बस दोही का नाम लिए जा रहा था। उसकी आंखों से आंसू निकलने लग जाते हैं और इसी के साथ पार्ट 25 का एंड यहीं पर होता है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो do subscribe and hit the bell icon. जल्दी ही मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए take care and bye bye.